हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है और आज हम लोग एक इंटरेस्टिंग टॉपिक पर लिखने जा रहे हैं। तो आज का वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे, आप लोगों को बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। और दोस्तों यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोग वीडियो तो देख लेते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। और दोस्तों यदि यह मेरा एफर्ट आप लोगों को अच्छा लगे, कंटेंट अच्छा लगे, तो एक बार कमेंट बॉक्स में वेरी गुड वेरी नाइस जरूर लिख दीजिएगा, मुझे काफी अच्छा लगता है, मोटिवेशन मिलता है। So without wasting much time let's get started now. आधुनिक लड़की अब पहले जैसी शर्मीली, नम्र, विनम्र और घरेलू प्राणी नहीं रही। तो दोस्तों यह एक तरह से शुद्ध Hindi में है, नम्र विनम्र यानी कि वेरी हम्बल जेंटल, प्राणी यानी कि क्रीचर, और क्रीचर के अंदर सभी लोग आ जाते हैं, यानी कि इंसान से लेके जानवर तक सभी क्रीचर हैं। और अब नहीं रही या अब नहीं रहा, जैसे वह नटखट अब नहीं रहा, he is no longer a naughty boy, आप इस तरीके से बोल सकते हैं। और दोस्तों नो मोर नहीं बोलना है, नहीं तो वह इस दुनिया से ही चला जाएगा। जैसे वह अब बेईमान नहीं रहा, he is no longer a dishonest man. तो यहां पर लिखेंगे the modern girl is no longer the shy, meek यानी धीरे धीरे बोलना, सबमिसिव यानी कि दबकर बोलना, उसे सबमिसिव कहा जाता है। और घरेलू, तो दोस्तों यहां पर घरेलू के लिए डोमेस्टिक नहीं लिखेंगे, वो एनिमल्स के लिए होता है या कोई सामान के लिए होता है। घरेलू इंसान यानी कि होमली, होमली पर्सन। तो यहां पर लिखेंगे एंड होमली क्रीचर, जो वो हुआ करती थी, आप आगे ऐड कर सकते हैं that she used to be. The modern girl is no longer the shy, meek, submissive and homely creature that she used to be. वह अब अपने चूल्हे या घर तक ही सीमित नहीं है। दोस्तों चूल्हे या घर यानी कि घर के कामकाज तक सीमित, उसके लिए एक फ्रेज यूज करते हैं hearth and home. Hearth एक तरह से किचन हो गया, यानी कि सिर्फ किचन और घर तक ही सीमित नहीं है। तो यहाँ पर भी नो लॉन्गर यूज करेंगे। She is no longer confined to her hearth and home. दोस्तों यहाँ पर कन्फाइंड टू काफी इंपॉर्टेंट है और इसके बाद टू जरूर लगता है। जैसे he was confined to bed, यानी कि वह बिछावन पर पड़ गया, उस पर एक तरह से कैद हो गया, ड्यू टू हिज इलनेस, अपनी बीमारी की वजह से। जैसे मैं अपने घर पर कैद रहता हूं, I remain confined to my room या to my house. She is no longer confined to her hearth and home. वह अपने अधिकारों के लिए लड़ सकती है। तो इसमें एक तरह से एबिलिटी है, क्षमता है, और एबिलिटी दिखाने के लिए हम लोग कैन का यूज करते हैं। तो यहां पर लिखेंगे she can fight for her rights. Fight for का अर्थ हुआ कि किसी चीज के लिए लड़ना, और फाइट अगेंस्ट किसी चीज के खिलाफ लड़ना। She can fight for her rights. आधुनिक लड़कियां फैशन, व्यवहार, इच्छाओं और पेशेवर प्रयासों में पुरुषों के बराबर हैं। यहां पर एक फ्रेज यूज करेंगे, एट पार विद समबडी, यानी कि किसी को टक्कर देना। तो यहां पर लिखेंगे modern girls are at par with the male in fashion, behavior, ambition and professional endeavors.
दोस्तों इसे एक्चुअली पढ़ेंगे क्या, इसे आपको पढ़ना है इंडेवर, तो यहाँ पर हो जाएगा इंडेवर्स। इसका अर्थ होता है एफर्ट लगाना, प्रयास करना, try hard. Modern girls are at par with the male in fashion, behaviour, ambition and professional endeavours. रंगीन साड़ी की जगह जींस और पैंट ने ले ली है। तो यहाँ पर आप इसे एक्टिव और पैसिव दोनों वॉइस में लिख सकते हैं। मान लीजिए यदि पैसिव वॉइस में लिखते हैं तो यहाँ पर लिखेंगे the colourful sari has been replaced by jeans and pants. ये हुआ एक तरह से पैसिव वॉइस में, यानी कि उसकी जगह ले ली गई है जीन्स और पैंट्स के द्वारा। The colourful sari has been replaced by jeans and pants. और एक्टिव वॉइस में लिखेंगे तो पहले ही जीन्स एंड पैंट्स लिख देंगे। मान लीजिए यह प्लूरल फॉर्म में है तो हैव यूज करेंगे, have replaced the colourful sari. Jeans and pants have replaced the colourful sari. तो आप दोनों ही तरह से लिख सकते हैं। घुंघराले बाल अब किसी लड़की की खूबसूरती नहीं बढ़ाते। द कर्ली लॉन्ग हेयर और द प्लेटेड हेयर। प्लेटेड का अर्थ हुआ एक तरह से जैसे बालों को बांधा जाता है। No longer enhances the beauty of a girl. The curly long hair or the plaited hair no longer enhances the beauty of a girl. छोटे बाल उन्हें बॉयिश लुक देते हैं। तो यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है? Short hair. The short hair, यह अनकाउंटेबल नाउन है, यहाँ पर हो जाएगा गिव्स हर, आप चाहें तो देम भी लिख सकते हैं प्लूरल फॉर्म में, अ boyish look. The short hair gives them a boyish look. वह क्रिकेट खेल सकती है, पहाड़ों पर चढ़ सकती है और हर वह काम कर सकती है जो लड़के करते हैं। तो यहाँ पर भी एबिलिटी की बात हो रही है, कैन यूज करेंगे। She can play cricket, climb the mountain and do every job that boys do, यानी कि जो काम लड़के करते हैं, जो के लिए दैट लिख सकते हैं। She can play cricket, climb the mountain and do every job that boys do. आधुनिक लड़कियां पार्टियों, समारोहों और बैठकों का आकर्षण होती हैं। तो यहां पर लिखेंगे modern girl is the charm, या फिर आप लिख सकते हैं centre of attraction of the parties, functions and meetings. Modern girl is the charm of the parties, functions and meetings. उनकी जीवंत और बुद्धिमान बातचीत और उनका व्यवहारिक दृष्टिकोण हर पार्टी में और अधिक आकर्षण जोड़ता है। जीवंत यानी कि लाइवली, व्यवहारिक दृष्टिकोण यानी कि प्रैक्टिकल अप्रोच। तो यहां पर लिखेंगे, तो यहां पर लिखेंगे her lively and intelligent conversation, her practical approach और अधिक आकर्षण जोड़ता है, ऐड मोर चार्म हर पार्टी में, to every party. Her lively and intelligent conversation, her practical approach add more charm to every party. आधुनिक लड़की पूरी तरह से घर पर नहीं रहना चाहती। The modern girl does not want to stay completely at home. और यहाँ पर द Modern Girl एक तरह से सिंगुलर नंबर में है, गर्ल्स नहीं है, इसलिए डज नॉट यूज करेंगे। The modern girl does not want to stay completely at home. वह संगीत कार्यक्रम, शैक्षिक कार्यक्रम, फैशन परेड, बहस, चर्चा, सिनेमा शो और अन्य बाहरी गतिविधियों को मिस नहीं करना चाहती। She does not want to miss संगीत कार्यक्रम, इसे कहते हैं कॉन्सर्ट्स, शैक्षिक कार्यक्रम एजुकेशनल इवेंट्स, फैशन परेड बहस डिबेट्स, चर्चा डिस्कशन, सिनेमा शो, इसे English में पढ़ा जाता है सिनेमा, सिनेमा शो एंड अन्य बाहरी गतिविधियों को other outdoor activities. She does not want to miss concerts, educational events, fashion parades, debates, discussion, cinema show and other outdoor activities. उसे पुरुषों से बात करने में कोई झिझक नहीं है और न ही संकोची और शर्मीले बने रहने की उसकी कोई इच्छा है। तो यहाँ पर लिखेंगे उसे कोई झिझक नहीं है, she has no hesitation. पुरुषों से बातचीत करने में, in talking with men and has no desire, कोई इच्छा नहीं है संकोची और शर्मीले बने रहने की, टू बी और टू रिमेन shy and reserved. Reserved उसे कहते हैं जो अपनी बातें खुद के अंदर रख लेते हैं, यानी कि दूसरों को बताते नहीं हैं, रिजर्व्ड कहलाते हैं। She has no hesitation in talking with men and has no desire to remain shy and reserved. आधुनिक लड़की मल्टीटास्किंग में कुशल है। The modern girl is skilled at multitasking. The modern girl is skilled at multitasking. वह घर और बाहर दोनों जगह समान रूप से सहज रहती है। सहज रहना यानी कि एट ईज। ईज मतलब सहज, ईज से ही इजी बनता है। और जब सहजता खत्म हो जाती है, आराम महसूस नहीं करते हैं, तो उसके पहले लगा देते हैं डिस, तो कुल मिलाकर हो जाता है डिजीज यानी कि बीमारी। बीमारी में लोग सहज महसूस नहीं करते हैं। एक तरह से यह ईज का ऑपोजिट वर्ड है, डिजीज। वह घर और बाहर दोनों जगह समान रूप से सहज रहती हैं। She is equally at ease at home and outdoors. She is equally at ease at home and outdoors. वह अपने घर के साथ साथ अपनी नौकरी भी संभाल सकती है। संभालना यानी कि मैनेज करना, तो यहाँ पर भी एबिलिटी है, शक्ति है, यानी कि can. She can manage her jobs as well as her domestic work, या फिर आप लिख सकते हैं हाउस होल्ड चोर्स, यानी कि घरेलू काम। She can manage her jobs as well as her household chores. आप चाहें तो along with का भी यूज कर सकते हैं। She can manage her jobs along with her household chores. हमें आधुनिक महिलाओं को और सशक्त बनाने के लिए महिलाओं को सम्मान और समान अधिकार देना चाहिए। We should give equal respect and rights to make them या to make the modern girl more empowered. We should give equal respect and rights to make the modern girl more empowered. I hope friends आज का यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह मेरा एफर्ट आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और एक बार कमेंट बॉक्स में कुछ ना कुछ जरूर लिख दीजिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.